हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम OROP की असली विसंगतियां और रक्षा मंत्रालय द्वारा दिए गए तेरह सवालों के जवाब के बारे में एनालिसिस करने वाले हैं। क्या हमारी गलतियों की वजह से रक्षा मंत्रालय ने ये तेरह जवाब दिए हैं जिसमें किसी भी तरह की विसंगतियों को जो है जगह नहीं दी गई है? तो आखिर क्या रही वजह, क्या है पूरी की पूरी वो बातें जानेंगे अपने इस वीडियो में। क्या जो हमने ज्ञापन दिए, क्या उसमें कोई गलतियां थी, क्या हमारे आपसी मतभेद का कारण है कि देखिए रक्षा मंत्रालय की तरफ से सबके सब सवालों के जवाब दिए गए और कोई भी सवाल का जवाब जो है हमारे विसंगति या हमारे को सूट नहीं कर रहा है। तो क्या है पूरी बातें जानेंगे अपने इस वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, ज्ञापन के प्रमुख सवाल। हमने ज्ञापन दिए, डीएम को भी दिए, माननीय जो हमारे सांसद महोदय हैं उनको भी दिए, लेकिन उन सभी ज्ञापन में कुछ ऐसे मुद्दे थे जो उठाए गए थे, चाहे fitment factor को लेकर हो, equal msp को लेकर हो, इक्वल disabilitypension को लेकर हो, चाहे जो विडो पेंशन है उसको servicepension बराबर करने वाली बात हो, एक्स पे प्री और पोस्ट 2016 हो, पीएमआर, MACP, ऑनररी रैंक्स और रिजर्विस्ट पेंशनर्स, omjcreport, ऐसे बहुत सारे मुद्दे थे जो सभी ज्ञापन में दिए गए थे। तो क्या ये सारे के सारे जो मुद्दे हैं उठाए गए थे OROP जो रिवीजन आया है उनकी विसंगतियों को लेकर? कौन-कौन सी ऐसी वो विसंगतियां थी जो वास्तव में थी और उनके साथ-साथ किन-किन विसंगतियों को जोड़ा गया, ये आप देख सकते हैं। देखिए ये सारे के सारे हम देख सकते हैं, उसमें सीएसडी और echs भेदभाव ऐसे मुद्दे भी ज्ञापन में शामिल थे। जिन्होंने भी ज्ञापन दिए, देखिए इसके ऊपर ऑलरेडी दो महीने मैंने पहले एक वीडियो बनाया था जहां पे मैंने विस्तार से चर्चा की थी। देखिए मैं आपको उसका जो है लास्ट में दिखाऊंगा कि कौन सा वीडियो है और जिसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे fitment factor पर। fitment factor पर सरकार ने साफ-साफ कह दिया है कि देखिए किस आधार पर, रेस्पॉन्सिबिलिटी और अकाउंटेबिलिटी के आधार पर 2.57 से लेकर 2.81 दिया गया था। लेकिन सोचने की बात यह है कि क्या ये orop2 की विसंगति थी जिस आधार पर हमने जो है इतना बड़ा आंदोलन खड़ा किया। हमने बहुत दिनों तक कह सकते हैं कि संघर्ष कर रहे हैं, अभी तक भी कर रहे हैं। कल तेईस जुलाई थी, उसमें भी देखिए आप सभी को पता है कि बहुत अभूतपूर्व सैनिक वहाँ पर पहुँचे थे और काफ़ी कह सकते हैं कि उस आंदोलन को जो कॉल थी उस पर काफ़ी समर्थन भी मिला था। लेकिन fitment factor जो है orop2 की विसंगति नहीं थी।
उसके बाद में बात करें equal msp. देखिए equal msp जो है ऑलरेडी दिल्ली हाई कोर्ट में केस चल रहा है। बात करें MACP की, देखिए MACP एक बहुत बड़ा मुद्दा है अगर हम बात करें प्री और पोस्ट 2006 के बारे में, लेकिन सरकार ने इसकी तरफ कोई ध्यान नहीं दिया है। हालांकि बहुत से ऐसे पेंशनर्स हैं जिनको इसका एरियर भी मिला था सरकार के कहने के बाद, लेकिन फिर सरकार ने इसको ठंडे बस्ते में डाल दिया है। हालांकि देखिए ये सारी चीज़ें भी अगर हम देखें MACP को एक मुख्य मुद्दा जो है माना जा सकता है अगर हम बात करें OROP की विसंगति का। हालांकि देखिए orop 2 की विसंगति का मेन मुद्दा नहीं है, बट आप इसको एक एडिशनल या सहायक मुद्दे के रूप में ले सकते हैं, क्योंकि ये 2006 से जो है प्रभावी है और ये नॉर्मल जो भी हमारे फैक्टर्स हैं जैसे 2.81 उसके साथ लिया जा सकता है। तो पहला मुद्दा जो सबसे बड़ा था वो था प्री मैच्योर रिटायरी को लेकर। देखिए पीएमआर सबसे बड़ा मुद्दा था जिसको हम खामी बता सकते हैं, orop 2 की विसंगति बता सकते हैं, क्योंकि orop 1 में पीएमआर को लाभ दिया गया था और orop 2 में पीएमआर को लाभ नहीं दिया गया। तो पहली विसंगति जो थी वो पीएमआर थी और पीएमआर है। इसके ऊपर भी देखिए कोर्ट केस किया जा सकता है, लेकिन अभी तक कोई भी कोर्ट केस इसके ऊपर नहीं किया गया है। हालांकि देखिए यहाँ पर सरकार ने कहा है कि देखिए जो मार्च 2022 का ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट था उसमें जो 7 नवंबर 2015 का लेटर था उसको मान्यता दे दी गई थी, उसमें कोई भी कमी नहीं बताई गई थी। लेकिन 7 नवंबर 2015 की जगह 1/7/2014 यानी बैक डेट से आप पीएमआर काउंट कर रहे हैं, ये देखिए एक कह सकते हैं कि तकनीकी खामी हो सकती है। उसके बाद में बात करेंगे एक्स पे प्री और पोस्ट 2016। हालांकि देखिए अभी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में ये केस गया और अभी माननीय एएफटी में ये केस जा चुका है। तो बात आती है कि देखिए ये जो थी दूसरी प्रमुख विसंगति थी जो orop 2 में थी। अगर हम बात करें widow pension, disability pension equality करने की बात, तो देखिए ये जो है orop 2 की विसंगतियां नहीं थी। हालांकि जो पेंशनर्स की समस्याएं हैं उनमें ये समस्याएं प्रमुख हैं। तो देखिए अभी तक अगर हम देखें पीएमआर और एक्स पे दो ऐसी विसंगति हमें मिली जो मुख्य रूप से orop 2 से जुड़ी हुई थी। उसके बाद 75% ऑफ लास्ट पे एज पेंशन, देखिए इसका कोई भी orop 2 से लेना देना नहीं है। हालांकि देखिए ये काफ़ी पुरानी मांग रही है पेंशनर्स की, लेकिन इसके लिए आपको क्या है एक सेपरेट ज्ञापन तैयार करने थे, यानी आपको दो ज्ञापन तैयार करने हैं अगर करने हैं। अभी आप orop 2 के नाम पे आए हैं तो देखिए आपको जो ज्ञापन में है orop 2 की विसंगतियां ही मेंशन करनी है। उसके बाद में reservist pensioner, omjcreport, honorary ranks, देखिए ये सारे के सारे वो मुद्दे हैं जो पेंशनर्स के प्रमुख मुद्दे हैं, चाहे सीएसडी, echs भेदभाव को लेकर हो, लेकिन उनका OROP2 से कोई भी संबंध डायरेक्ट जो है नहीं है। तो OROP2 की अगर हम बात करें तो PMR, एक्सपे और अगर हम कुछ एडिशनल चाहें तो MACP ऐसा मुद्दा था जो देखिए आप इंक्लूड कर सकते थे। लेकिन इसके साथ साथ हमने 10-12 पॉइंट्स और जोड़ दिए तो देखिए ये जो हमारा पक्ष था थोड़ा सा हो गया कमजोर। अब देखिए हम बात करते हैं federation of veterans association, united front of ex serviceman, यानी जो हमारे एक्स सर्विसमैन थे, अगर हम बात करें पहले देखिए सभी मिक्स हुआ करते थे, जैसे I E S M हो गया, तो उसके बाद देखिए कोशिश की गई कि देखिए ऑफिसर्स का सेपरेट और जितने भी जवान हैं उनको सेपरेट किया जाए, लेकिन उसको भी देखिए दो पार्ट में जो बड़े-बड़े संगठन हैं वो आपस में मिल गए और दो धड़े बना लिए, जो देखिए अपने आप में पूरी तरह से नकारात्मक है। उनके आपसी वैचारिक मतभेद हैं जो देखिए खुल के मीडिया में सामने आते हैं। आप उनके कमेंट्स देखिए, उनके कमेंट्स देखिए, देखिए डायरेक्ट ना होके लेकिन इनडायरेक्टली उनको शामिल किया जाता है और ये हमारे लिए एक बहुत ही नकारात्मक बात है। दोनों को मिलके बातचीत करनी चाहिए और एक क्लब करके जो है कंबाइंड एक्स सर्विसमैन एसोसिएशन होना चाहिए जो only for the J C O O Rs हो। तो इन चीज़ों को, इन मतभेदों को ध्यान में रखते हुए देखिए अगर हम बात करें PMR और एक्सपे, ये दोनों जैसे मैंने आपको बताया प्रमुख मुद्दे हैं और एक्सपे और MSP पर ऑलरेडी कोर्ट केस है और जिसकी सुनवाई अभी इसी वीक में होने वाली है। जैसा आपको मैंने बताया था कि दो महीने पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसका टाइटल था OROP की असली विसंगतियां, क्या अभी तक कोई भी ज्ञापन सही से तैयार नहीं किया गया है, एक होकर सही ज्ञापन बनाना होगा। दो महीने पहले आप देख सकते हैं कि ये मेरे चैनल पर अपलोड किया गया था। तो ये थी देखिए आज के वीडियो की प्रमुख जानकारी कि कौन-कौन से मुद्दे ऐसे हैं जो OROP2 में शामिल नहीं हैं, की विसंगति में शामिल नहीं है, लेकिन हाँ वो सैनिकों की प्रमुख मांगे हैं और विसंगतियां भी हैं। बट OROP2 के जो ज्ञापन तैयार किए गए, जो हमने डिमांड मांगी, उसमें इन चीज़ों को शामिल करना कहीं ना कहीं हमारे पक्ष को थोड़ा कमज़ोर करता दिख रहा है। यही वजह है कि सरकार ने देखिए तेरह सवालों के जवाब जो दिए हैं उसमें, क्योंकि इतने लंबे चौड़े जवाब देना, क्योंकि हम एक दो डिमांड्स जो हैं OROP2 की विसंगति के नाम पर जो है लड़ सकते थे, लेकिन तेरह डिमांड्स लेके आगे जो अगर मानने भी लगा कोई तो कई साल लग जाएंगे। तो देखिए ये सारी चीज़ें जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।